ज़ू में आप जैसे एंट्री करोगे लेफ्ट साइड में देखो ये rani bagh का एक मैप है, आप इसका एक फ़ोटो ले लीजिए। लेकिन मेरा ये कहने का मतलब है कि काफ़ी लोगों को पता नहीं होता है और वो यहाँ आते हैं और उनको एंट्री पे ही अपनी वाटर बॉटल वहाँ छोड़ देनी पड़ती है। कि अगर आप फैमिली में आ रहे हो तो आप फैमिली की टिकट लेके टिकट पे कुछ हद तक अपने पैसे बचा सकते हो। Hi everybody, welcome to my channel. I am your host Sameer Ahmed. आज है 9 दिसंबर 2023, सैटरडे का दिन है और आज हम लोग जा रहे हैं Mumbai के एक फेमस टूरिस्ट स्पॉट जिसके काफ़ी नाम है, जिसको mumbai zoo भी बोला जाता है, byculla zoo भी बोला जाता है, rani bagh भी बोला जाता है, जिसका ऑफिशियल नेम आज की तारीख में वीर माता जीजाबाई उद्यान भी है। तो चलिए हम आपको लेकर चलते हैं mumbai zoo. वीडियो के एंड में हम आपको mumbai zoo से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बताएंगे, किस तरह से आना चाहिए mumbai zoo वो भी बताएंगे, और हमारा ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा रहा mumbai zoo घूम के वो भी हम आपसे शेयर करेंगे। तो चलिए चलते हैं। ज़ू के बाहर एक ऐसा ऐसा छोटा सा बैठने के लिए बनाया भी है पब्लिक के लिए। अगर आपको ज़ू के अंदर नहीं जाना है तो आप यहाँ आके भी थोड़ा टाइम स्पेंड कर सकते हो। ये ज़ू का मेन एंट्रेंस है। ज़ू में आप जैसे एंट्री करोगे लेफ्ट साइड में देखो ये rani bagh का एक मैप है, आप इसका एक फ़ोटो ले लीजिए, इससे आपको आसानी होगी कौन सी चीज़ कहाँ है ये आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते ही जैसे ही आप आगे बढ़ोगे सबसे पहले आपको एक लेफ्ट साइड में तोप दिखेगी। ये तोप के पास आके चाहिए तो आप फ़ोटो निकाल सकते हो। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है elephant, lion, wolf, bear, leopard, child care space, water वगैरह सब ये लेफ्ट साइड में आपको मिलेगा। इस तरफ आपको जाना है।
देखिए ये एलिफेंट है। rani baug में आपको सबसे पहले एलिफेंट देखने मिलेगा। एलिफेंट के बाद बिल्कुल बाजू में यहाँ लॉइन का है, लेकिन लॉइन के बारे में ऐसा लिखा हुआ है wait I am coming soon, that means अभी फ़िलहाल लॉइन अवेलेबल नहीं है rani baug में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कितने जानवर अवेलेबल हैं। लॉइन के बिल्कुल बाजू में यहाँ पे है वॉल्फ, लेकिन वॉल्फ भी लिखा है, वॉल्फ भी लिखा है wait I am coming soon, that means यहाँ पे वॉल्फ भी नहीं है। यहाँ पे वॉल्फ के बाद यहाँ पे है बेयर, देखते हैं बेयर अवेलेबल है क्या देखने के लिए। बेयर के बाद आता है टाइगर टेरिटरी, देखते हैं टाइगर हमें देखने मिलता है या नहीं। देखो ऐसा लिखा हुआ है tiger territory, let's see tiger हमें देखने मिलता है या नहीं। देखो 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 टाइगर अभी फ़िलहाल तो सो रहा है, तो ठीक है चलो इसे डिस्टर्ब नहीं करते, आगे बढ़ते हैं। देखिए rani baug के अंदर ऐसी खूबसूरत बेंचेस भी बनाई गई हैं और ऐसा बैठने का अरेंजमेंट भी अच्छा खासा किया गया है। तो अगर आप समझो rani baug चलते चलते अगर थक जाओ, अगर आपको थोड़ा रेस्ट करना है तो ऐसी जगहों पे आके आप बैठ सकते हो। सीटिंग अरेंजमेंट काफ़ी अच्छा है यहाँ का। टाइगर देखने के बाद जैसे ही आप आगे आओगे, देखो एक कैफेटेरिया आपको मिलेगा, आप यहाँ पे स्नैक्स ले सकते हो, चाय कॉफ़ी ले सकते हो। यहाँ पे आप कैश दो, आपको जो भी चीज़ चाहिए वो मिल जाएगी। एक कैफेटेरिया जो penguin है, जो मैं भी आपको बताऊँगा, उसके बाजू में भी एक कैफेटेरिया है, वहाँ पे आपको कूपन लगेगा। तो चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। और यहाँ पे और आप ये रास्ते से अगर सीधा चले जाओगे, ये रास्ते से सीधा आपको हिपोपोटामस मिलेगा और आगे एक दरगाह है, वो दरगाह की भी मैं आपको विजिट कराऊंगा। यहाँ पे है हिपोपोटामस, देखते हैं हिपोपोटामस ऊपर आएगा सर। हिपोपोटामस के बिल्कुल बाजू में है माकड़। ये मंकी सो कैसा है आप देखिए। चलिए अब हम आपको दरगाह की तरफ लेके चलते हैं।
अंदर दो दरगाह है। अस्सलाम वालेकुम। इनका नाम है सैयद जलाल शाह बाबा और इनका नाम है सैयद हाजी पीर बाबा। तो मेरा भी दरगाह का विज़िट पूरा हो गया है। अब मुझे वहाँ पे काफ़ी अच्छा लगा। अभी मैं आप लोगों को डियर और penguin की तरफ लेके चलता हूँ। चलिए, यहाँ है स्पॉटेड डियर। मैं थोड़ा जूम करके आपको बताता हूँ। गार्डन्स को ठीक ठाक मेंटेन किया गया है। डियर देखने के बाद आप थोड़ा आगे बढ़ोगे तो देखिए यहाँ पे एक साइन है, penguin आपके लेफ्ट साइड में पड़ेगा और bird paradise, turtle, butterfly garden, ये सब आपको राइट साइड में पड़ेगा। तो चलिए चलते हैं पहले penguin. तो ये है इस ज़ू की स्पेशलिटी penguin. penguin आने के बाद ही यहाँ पे इतने टूरिस्ट आए हैं, ये तो इतने टूरिस्ट यहाँ नहीं आते थे।
अगर कुछ रिफ्रेशमेंट लेना है तो यहाँ ले भी सकते हैं। यहाँ पर भी काफ़ी चीज़ें अवेलेबल है, जैसे पोहा बड़ा, बटाटा बड़ा, चाय, कॉफ़ी, पिज़्ज़ा सब अवेलेबल है यहाँ पे। तो ये फूड कोर्ट पे मैंने चाय ऑर्डर की है और ये एक पेस्ट्री ऑर्डर की है। पेस्ट्री 100 रुपीज़ की पेस्ट्री है और 20 रुपये की चाय है एक। तो अभी यहाँ पे थोड़ा नाश्ता पानी करते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। तो अभी मैं कैफेटेरिया के बाहर खड़ा हूँ। मैंने वहाँ के कैफेटेरिया और जो penguin के बाजू में जो कैफेटेरिया है, दोनों जगह का स्नैक्स ट्राई किया। फ्रैंकली बात करो तो दोनों जगह की जो फूड की जो क्वालिटी थी वो एवरेज थी। तो अभी चलिए देखते हैं, अभी बर्ड पैराडाइज है और भी जो बची कुछ चीज़ है यहाँ पे वो मैं आपको विजिट कराता हूँ। rani bagh में काफ़ी जगहों पे टॉयलेट की फैसिलिटीज़ है। तो penguin देखने के बाद आप जब लेफ़्ट साइड से आगे जाओगे तो आपको देखिए बच्चों के लिए खेलने के लिए गार्डन मिलेगा। अगर आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो यहाँ पे बच्चे एंजॉय करेंगे। चलिए पहले चलते हैं बर्ड पैराडाइज। इसका नाम है यहाँ पर है मिलिट्री मकाओ। ये देखिए ऐसे है ये, मैं जूम करके बताता हूँ। यहाँ पर है अफ्रीकन ग्रे पैरेट, मैं आपको बताता हूँ। ये देखो, ये है अफ्रीकन ग्रे पैरेट। यहाँ है कॉकटेल, देखिए कॉकटेल ऐसा दिखता है। तो यहाँ पे बहुत सारे खा रहे हैं। पैराडाइज से आप, बर्ड पैराडाइज से आप निकलोगे तो आपको टॉर्टोइज और टर्टल देखने मिलेंगे। ये देखिए, ये है टर्टल।
चालू करतो बघ।
कितने सारे टर्टल हैं यहाँ पे। देखो यहाँ पे है टॉर्टोइज। बर्ड पैराडाइज के बिल्कुल सामने है जापानीज गार्डन, लेकिन ये बंद है। जापानीज गार्डन के बाजू में, जैसा मैंने पहले बताया, बर्ड पैराडाइज के बिल्कुल सामने चिल्ड्रंस प्ले एरिया है। तो अगर आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो यहाँ काफ़ी इंजॉय करेंगे। गो <laughs> परीरा हाय हाय करो, पापा का हाय करो, इधर देखो, सी here.
Look up, look up, look up.
आ देखो देखो, अरे वाह कितना अच्छा है। हाँ, तो मेरी बेटी ने चिल्ड्रंस प्ले एरिया में काफ़ी इंजॉय किया। फाइनली मेरी बेटी चिल्ड्रंस प्ले एरिया से बाहर आ गई है। देखिए ये चिल्ड्रंस प्ले एरिया है, चिल्ड्रंस प्ले एरिया के उस तरफ है penguin, और आप इस तरफ आओगे चिल्ड्रंस प्ले एरिया के तो ये रास्ता, आप ये रास्ते में जाओगे तो आपको हियाना और लेपर्ड देखने मिलेगा, और उसके बिल्कुल बाजू में ही आपको वो टाइगर टेरिटरी है। मैं आपको बताता हूँ। देखिए जो पब्लिक आपको वहाँ दिख रही है, जो इतनी पब्लिक जमा है, वो है टाइगर टेरिटरी। तो और टाइगर टेरिटरी के बिल्कुल देखिए ये सामने, ये यहाँ पे अभी मैं आपको ले जाता हूँ, यहाँ पे आपको लेपर्ड देखने मिलेगा। अगर आप चाहो तो टाइगर देखने के बाद पहले लेपर्ड भी देख सकते हो, फिर उसके बाद आगे आप वो हिपोपोटामस वगैरह के लिए जा सकते हो। दोनों ऑप्शन you can try. देखो ये लेपर्ड है ना, और ये जाने का रास्ता।
देखो हाइनर वो।
हियाना है यहाँ पे, लेकिन अभी वो सो रही है। मैं थोड़ा जूम करता हूँ। एक हयाना यहाँ पर भी है।
हियाना के बारे में यहाँ थोड़ा बहुत लिखा हुआ भी है। I hold on tight with my jaws, large and heavy teeths है। और टॉर्टोइज से आप आगे जाओगे तो आपको मिलेगा एक्वा बर्ड और क्रोक ट्रेल। ये है क्रोकोडाइल रिवर। देखिए वहाँ पे क्रोकोडाइल बैठा भी है ऐसा, वहाँ पे देखो क्रोकोडाइल दिख भी रहा है। देखिए थोड़ा मैंने जूम किया है तो यहाँ से क्लियरली दिख रहा है अभी। क्रोकोडाइल रिवर के बिल्कुल बाजू में है एक्वा बर्ड। देखते हैं अभी यहाँ पे क्या है। चलो ये एंट्री है।
चल आया ना, देख उधर पे, वो देख ऊपर, वो देख उधर भी आया ना।
हम लोग एक्चुअली अभी केज के अंदर आ गए हैं।
चल नहीं चल बेटे आगे बढ़ेंगे, चल उधर नहीं, दूसरे लोग को भी देखने देने का, उतरो।
ये देखो देखो और देखो कितना देखने का है।
ऊपर
तो फ्रेंड्स एक्वा बर्ड से आप जैसे बाहर निकलेंगे, देखिए यहाँ से एग्जिट है। तो मेरा rani bagh का जो विजिट है वो पूरा हो गया। अभी rani bagh से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर लेता हूँ। हाँ, तो पहले चलिए बात करते हैं सबसे पहले कि आप Mumbai zoo आ कैसे सकते हैं। देखिए, अगर आप Mumbai में रहते हैं और आपके पास ख़ुद की गाड़ी है, कार है, बाइक है, तो आप यहाँ easily by car by bike आ सकते हो। यहाँ पे पार्किंग फैसिलिटी है। बाइक का 5 रुपीज़ पार्किंग चार्जेस है और अगर आप बाय कार आते हो तो 20 रुपीज़ पार्किंग चार्जेस है। जिन लोग के पास अपना खुद का व्हीकल नहीं है और जो आउटसाइड Mumbai से आ रहे हैं तो उनके लिए मैं बता दूं कि Mumbai zoo जो है Mumbai के सेंट्रल लाइन में एक स्टेशन है Byculla, वहाँ पे आपको आना है। Byculla उतर के Byculla में आपको Byculla ईस्ट में आना है। दूसरे लैंग्वेज में बोला जाए तो प्लेटफॉर्म नंबर 4 से आपको बाहर निकलना है। जैसे आप Byculla ईस्ट से उतरोगे, लेफ्ट साइड आपको जाना है। विद इन 5 मिनट्स आप स्टेशन से विद इन 5 मिनट्स आप चलोगे बाय वॉक तो आप Mumbai zoo पहुंच जाओगे। और अगर आप वेस्टर्न लाइन से आना चाहते हो तो आपको मुंबई सेंट्रल उतरना पड़ेगा। मुंबई सेंट्रल से आपको 67 नंबर की बस है, वो आपको byculla zoo छोड़ देगी। अगर आप बाय टैक्सी आना चाहते हो तो यहाँ पे टैक्सी की फैसिलिटी है, आप मुंबई सेंट्रल से टैक्सी पकड़ के भी byculla zoo आ सकते हो। तो अभी आप बात कर लेते हैं टिकटिंग की। देखिए, यहाँ पे जो टिकट का जो कॉस्ट है, एडल्ट का 50 रुपीज़ है, चिल्ड्रंस बिलो 12 ईयर्स 25 रुपीज़ है। और अगर सपोज आप फैमिली में आते हैं, फैमिली का मतलब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एक ऐसा स्पेशल ऑप्शन दिया गया है, अगर फैमिली मतलब husband wife and 2 children, तो आपको 100 रुपीज़ का एक फैमिली की टिकट बोलेंगे तो वो दे देगा। तो आप अपनी टिकट में अगर सपोज़ आप अभी जैसे मैं हूँ, मैं मेरी सिस्टर मेरी बेटी आए, तो अगर मैं उन लोगों का सेपरेट टिकट निकालता तो 125 रुपीज़ होता। लेकिन मैंने क्या किया, मैंने फैमिली की टिकट निकाली तो मेरा 100 रुपीज़ में काम हो गया। तो इस तरह से मैंने अपने 25 रुपीज़ बचाए। तो मैं ये हाईलाइट इसलिए कर रहा हूँ कि काफ़ी लोगों को पता नहीं है कि फैमिली की भी अलग से टिकट आती है, लोगों ने अलग से सेपरेट अपनी अपनी टिकट लिए भी है। तो जस्ट मैं ये एक हाईलाइट करना चाहता था कि अगर आप फैमिली में आ रहे हो तो आप फैमिली की टिकट लेके टिकट पे कुछ हद तक अपने पैसे बचा सकते हो। चलिए फाइनली बात करते हैं rani baug से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की और हमारे ओवरऑल एक्सपीरियंस की। तो सबसे पहला पॉइंट मैं बोलूँगा कि rani bagh वेडनेसडे क्लोज रहता है, तो आप अपना ट्रिप वो हिसाब से प्लान करें। दूसरा, यहाँ पे जो बिस्लरी के प्लास्टिक बॉटल्स है जो आप यूजुअली अपने साथ कैरी करते हो वो अलाउड नहीं है, आउटसाइड फूड अलाउड नहीं है। वो आपको एंट्री पे ही रोक देगा कि भाई यहाँ पे प्लास्टिक बॉटल अलाउड नहीं है। तो देखिए, मैंने अपने साथ कौन सी बॉटल कैरी की है मैं आपको बताता हूँ। हम लोग ने हमारे साथ में ये बॉटल कैरी किया था और मेरी बेबी के लिए मैंने ये बॉटल कैरी किया। तो अगर आप ये बॉटल कैरी करते हो तो वो आपको अलाउ करेगा। अंदर पानी की फैसिलिटी है, आप अंदर से पानी भर सकते हो। लेकिन मेरे ये कहने का मतलब है कि काफ़ी लोगों को पता नहीं होता है और वो यहाँ आते हैं और उनको एंट्री पे ही अपनी वाटर बॉटल वहाँ छोड़ देनी पड़ती है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिए।
और अभी नेक्स्ट पॉइंट ये है कि अगर आप यहाँ विजिट को आ रहे हो तो देखिए सैटरडे संडे आप आओगे तो डेफिनेटली आपको तो क्राउड मिलेगा ही मिलेगा। तो अगर हो सके तो मंडे टू फ्राइडे आइए। अगर सैटरडे संडे आ रहे हैं तो मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि आप अर्ली मॉर्निंग आइए, 9:30 या 10 o'clock तक आप आ जाइए। आफ्टरनून में आओगे तो आपको थोड़े जानवर थोड़े सोते हुए मिल जाएंगे। ओके, अब इंपॉर्टेंट है कि आप इवनिंग में आते हो, समझो 3 बजे या 4 बजे के बाद आते हो, तो मैं आपको क्लियरली बोल दूँ कि आपके साथ अगर बच्चे हैं तो 2.5 से 3 घंटा आपको आराम से ये बाग rani bagh में लग जाएगा। अब क्या होता है, अगर सपोज़ आप 4 बजे के बाद आते हो तो यहाँ पे ऐसा है कि मैं इससे पहले भी rani bagh आ चुका हूँ, 5:15 5:30 बजे के बाद बर्ड पैराडाइज बंद हो जाता है और यहाँ के जो सिक्योरिटी गार्ड है 5:30 के बाद ही सीटी मारना शुरू कर देते हैं। तो फिर क्या होता है कि आपका विजिट कंप्लीट नहीं हो पाएगा। तो नटशेल में बोला जाए तो मेरा कहने का ये मतलब है कि अगर आप इवनिंग का प्लान कर रहे हो तो 3 बजे तक आप आ जाइए, ताकि आपका 5 5:30 बजे तक आपका विजिट भी कंप्लीट हो जाए। अगर आप अर्ली मॉर्निंग आते हो तो वेल एंड गुड। तो फाइनली बात करते हैं हमारा ओवरऑल एक्सपीरियंस rani bagh का कैसा था। तो देखिए ओवरऑल एक्सपीरियंस बहुत सेटिस्फैक्ट्री, मेरी बेटी ने, हम लोगों ने यहाँ पे ठीक ठाक इंजॉय किया। लेकिन अभी देखिए rani bagh जो है वो 50 एकर्स में फैला हुआ है और मैं दूसरे स्टेट्स के भी ज़ू में गया हूँ, जैसे दिल्ली में है, मैसूर में है। और देखिए ये मैं यहाँ भी गया था सज्जनगढ़ बायोलॉजिकल पार्क इन ज़ू जो कि उदयपुर में है, और स्टैच्यू यूनिटी आपको मैंने जंगल सफारी भी विज़िट कराया, तो वो काफ़ी बड़े हैं। ये rani bagh जो है सिर्फ 50 एकर्स का है, काफ़ी छोटा है। अब छोटा है तो यहाँ पे गोल्फ कार्ट फैसिलिटी भी नहीं है, तो अगर गोल्फ कार्ट फैसिलिटी देगी तो थोड़ा फ़ायदा ही होगा, जो सीनियर सिटीज़न है उन लोगों के लिए तो बेटर ही होगा। और यहाँ पर एनिमल्स की बात करें तो देखिए एनिमल्स जो है वो यहाँ कम है। और हाँ चलो ये जो है rani bagh हो बोल सकते हैं कि डेवलप हो रहा है, वो लिख के लगा दिया है कि lion is coming, wolf is coming, लेकिन एज ऑफ टुडे की बात करें तो क्वांटिटी मेरे को कम लगी। अगर यहाँ पे ये सब आ भी जाए और जो 2-3 एनिमल्स है जैसे स्नैक्स वगैरह है या और भी जो एनिमल्स जो इसको यहाँ पे लोग रख सकते हैं वो आ जाए तो विजिट का जो है वो और मज़ा बढ़ जाएगा। इस आज की तारीख में बात करें तो rani bagh की जो मेन स्पेशलिटी है जो पब्लिक यहाँ पे उमड़ती है देखने को, वो है penguin. penguin यहाँ पे देखने के लिए मेन पब्लिक आती है। तो ये रहा हमारा ओवरऑल एक्सपीरियंस। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, मेरा रिव्यू कैसा लगा, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट वीडियो में आपसे बहुत जल्द मुलाकात होगी। Till then good bye, drive safe, thanks for watching, bye.